डॉक्टर पार्थ पटेल के पेरेंट्स बहुत ही खुश होंगे जब पार्थ को मेडिकल में एडमिशन मिला होगा और भी खुश हुए होंगे जब वे डॉक्टर बने। परंतु क्या हुआ होगा जब उन्हें अपने ही इस 21 साल के लाडले की सुसाइड की न्यूज़ मिली? यह न्यूज़ पब्लिश हुआ अहमदाबाद टाइम्स ऑफ़ इंडिया के थर्ड पेज पर फ़र्स्ट अप्रैल 2022 को। न्यूज़ के अनुसार वे हाल ही में हुए दो रेसिडेंट डॉक्टर्स की मृत्यु से प्रभावित थे और एक जयपुर की डॉक्टर की मृत्यु ने भी उन्हें प्रभावित किया। उनकी खुद की एंगेजमेंट भी डेढ़ महीने पहले टूटी थी, जिसका भी प्रभाव उन पर पड़ा होगा न्यूज़ के अनुसार। हमारा जीवन एक उद्देश्य हेतु प्राप्त हुआ है। हो सकता है कि कई बार हम आसपास हुए घटनाओं के कारण हताश हो, परंतु उस समय हमारा कर्तव्य है कि हम इस हताशा के ट्रैप में ना फंसकर कोपिंग स्किल्स को विकसित करें। कुछ ऐसे कार्यों का चयन करें जिससे उस समय हमारा मन शांत हो सके। जैसे मेरे पिता की मृत्यु के बाद जब मैं हताशा के घेरे में घिरती जा रही थी, तब मैंने अपनी सोच पर कार्य किया और साथ ही मैंने कुछ एक्शंस भी लिए जो मेरे मन को शांत रख सके। जैसे भगवत गीता का अध्ययन और एनालिसिस प्रारंभ किया, संस्कृत बोलने की क्लास ज्वाइन की, काउंसलिंग के लिए खुद को वॉलंटियर किया। इसलिए जब भी आपको महसूस हो कि आप कोई भी जीवन के घटित घटनाओं के कारण भावनाओं और सोच के अंधेरे कुएँ में डूब रहे हैं, तीन स्टेप्स का अवश्य पालन करें। First, awareness and determination. Aware हो जाएँ कि आप भावनाओं के असहज zone में हैं और अपने आप से प्रॉमिस करें डिटर्मिनेशन के साथ, मैं अपने आप को इस zone से जल्द से जल्द बाहर निकालूँगी या निकालूँगा। Second, plan your thinking and action. हमारा टू डू एक्शन लिस्ट तो होता है, परंतु हम टू डू थिंकिंग लिस्ट नहीं डिजाइन करते। इसलिए हमारा थॉट्स हमें हमारे परमिशन के बिना ही अटैक करता रहता है। प्लान करें आप किस चीज के बारे में आज सोचेंगे। अपनी सोच को जब आप डायरेक्शन देंगे, आपकी भावनाएँ भी उसी डायरेक्शन में जाएगी और आपको यूँ ही परेशान नहीं कर पाएगी। आप अपने फ्रेंड्स के साथ मिलने के प्लानिंग के बारे में सोच सकते हैं। आप अपनी सफलताओं के बारे में सोचने का प्लान बना सकते हैं। आप किसी को कैसे मदद करेंगे उसका प्लान बना सकते हैं। केवल ध्यान दें, वही प्लान करें जो आपके मन को शांत रखे। साथ ही कुछ एक्शंस भी डिजाइन करें जो आपको स्थिर रखने में मदद करे, जैसे एक घंटे तक कोई भी मूवमेंट एक्टिविटी करें, जैसे क्रिकेट या बैडमिंटन खेलना, डांस करना, योगा या एरोबिक्स, जो भी आपको अच्छा लगे। और भी अपनी रुचि के अनुसार अपने एक्शंस को डिजाइन कर सकते हैं। Third, monitor your plan and your day. थोड़ी थोड़ी देर के बाद थर्टी सेकेंड्स का टाइम ले और अपनी भावनाओं का निरीक्षण करें। आपको अभी कैसा महसूस हो रहा है? आप अपने मन में एक गहरी सांस लेकर बोल सकते हैं, I am feeling great, yes I did it, और मैं अपने असहज zone से बाहर निकलने के मार्ग में सफल हो रही हूं या सफल हो रहा हूं। इसे अफर्मेशन कहते हैं, जो माइंड को स्ट्रांग बनाने का एक बहुत ही पावरफुल टूल है। बस और क्या, इन तीन TINE techniques का कॉन्शियसली प्रयोग करते जाएं और जल्द ही आप अपने आप को एक पावर zone में ले जा पाएंगे। याद रखें, आपका जीवन किसी उद्देश्य के कारण है और चाहे आप जाने या ना जाने, आप किसी ना किसी रूप में उन उद्देश्यों को पूरा करते जा रहे हैं। Stay blessed and value your life. God is always with you. धन्यवाद।